आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल ORAON TV JH में। और आज की क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि मैं आज एक अलग ही टॉपिक के ऊपर मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ, ठीक है। ये बहुत ही अलग टॉपिक है और इसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। आज हम लोग एक्चुअली एक बुक के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं, इसका नाम है उरांव की ऐतिहासिक विरासत रोहतासगढ़, ठीक है। और इनकी राइटर का नाम है फ्रांसिस्का कुजूर। और मैं इस बुक को कोई प्रमोट नहीं कर रही हूँ, ये वीडियो मैं बहुत से कारणों की वजह से बनाना चाहती हूँ और वो कारण मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्योंकि वो कारण जानने का आप लोगों को पूरा हक है, ठीक है। तो पहला रीज़न ये है कि स्टेट एग्ज़ाम के सिलेबस में यात्रा वृत्तांत भी दिया जाता है, जैसे कि जेपीएससी में दिया गया था, आप लोगों को याद ही होगा। ये बुक यानी कि ये जो पुस्तक है उरांव की ऐतिहासिक विरासत रोहतासगढ़, ये एक यात्रा वृत्तांत है। दूसरी रीज़न ये है कि सिनगी दई की वीरता और साहस से मैं भी बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई हूँ, जिनके बारे में मैं आप लोगों से बात करना चाहती हूँ कि वो कौन थी, और जनी शिकार के बारे में भी मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। और तीसरा कारण है rohtas garh ka kila, क्योंकि हम झारखंड में अनेकों पर्यटन स्थलों में घूमते हैं, उन्हें देखते हैं, लेकिन आप में से कितनों के मन में rohtas garh ka kila देखने की इच्छा है, जो कि हमारे पुरखों की विरासत है, ठीक है। रोहतासगढ़ के बारे में मैंने भी पढ़ा था, लेकिन इस पुस्तक में उसके बारे में पूरा डिटेल में दिया गया है। चौथा रीज़न ये है कि जो प्यार मैं अपने कुड़ुख भाषा के लिए महसूस करती हूँ, सेम वही चीज़ इस पुस्तक की लेखिका डॉक्टर फ्रांसिस्का कुजूर ने भी महसूस किया। पांचवा रीज़न ये है कि इस पुस्तक में कुड़ुख भाषा के अस्तित्व पर भी चिंता मतलब कि व्यक्त की है इन लेखिका ने कि कुड़ुख भाषा खतरे में है। तो इस बारे में भी मैं आप लोगों से बात करना चाहती हूँ, जिसके बारे में मैं आप लोगों को अभी से नहीं बहुत पहले से कहती आ रही हूँ कि जिस हिसाब से अभी चल रहा है, जो सिचुएशन चल रही है, उस हिसाब से कुड़ुख भाषा वाकई में ख़तरे में है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। इस पुस्तक को पढ़िएगा ज़रूर, क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेगी आपको। और मैं फिर से कह दूं, मैं इस पुस्तक की कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ, मैं बस मुझे अच्छी लगी ये बुक इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। बहुत ही सरल शब्दों का इस्तेमाल हुआ है इस पुस्तक में, जिसे बहुत ही आसानी से समझा जा सकता है। अब मैं आप लोगों को संक्षिप्त में बताती हूँ कि इस पुस्तक में है क्या, ठीक है। तो मैं ज़्यादा स्टोरी नहीं बताऊँगी, जो जो मुझे लगा ज़रूरी, जो कि आप लोग को मैं बताना चाहती हूँ, वो सब मैं आप लोग को बताऊँगी, और बाद बाकी के लिए आप लोग पुस्तक ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं।
या फिर आप Kurukh live tuition classes join कर सकते हैं, जो कि हफ्ते में चार दिन होगा। मैं इसमें आपको लाइव पढ़ाऊंगी मोबाइल ऐप में और इसका फीस 300 पर मंथ है। और मैंने इसमें दो बैच बनाया है, एक की टाइमिंग है शाम के छह से सात बजे की और दूसरे की टाइमिंग है साढ़े सात से साढ़े आठ बजे की। ये सारे कुछ आपको हमारे मोबाइल ऐप के कोर्स सेक्शन में मिलेगा और ऐप का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, या अगर आप चाहे तो इसे प्ले स्टोर से सीधे डाउनलोड कर सकते हैं।
इस पूरी पुस्तक में कहानी तो सेम ही है, लेकिन इस पुस्तक को फिर भी चार भागों में बांटा गया है। पहला है आप लोगों का कहानी रोहतासगढ़ की, दूसरा है आप लोगों का रोहतासगढ़ का सपना हुआ साकार, तीसरा है रोहतासगढ़ के लिए सरा सासाराम से यात्रा और चौथा है मिल गई मंजिल। तो इसे चार भागों में बांटा गया है, लेकिन स्टोरी सेम है। ये 2009 की बात है जब आ, हमारी लेखिका फ्रांसिस्का कुजूर रोहतासगढ़ गई थी, तो उसके बारे में ही उन्होंने इस पुस्तक में लिखा है कि वहाँ का आ, माहौल कैसा था, वहाँ का वातावरण कैसा था। उन्होंने अपनी यात्रा के बारे में लिखा है और साथ ही साथ उनके बचपन की कुछ यादों के बारे में भी लिखा है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो इसका पहला भाग है कहानी रोहतासगढ़ की, यहाँ से शुरू करते हैं हम। इसमें ये बताया गया है कि लेखिका के बचपन के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से वो अपने दादाजी से कहानी सुनती है, जिसमें वो जनी शिकार के बारे में बताते हैं और रोहतासगढ़ के बारे में बताते हैं। तो लेखिका अपने बचपन के बारे में याद कर रही थी, तो उनके दादा ने बताया था कि रोहतासगढ़ में उरांव के राजा का भी कभी शासन था। वहाँ उरांव राजा रुईदास का शासनकाल उरांव का सुवर्ण काल था और राजकुमारी सिंगी दई जैसी वीरांगना भी उसी काल में थी। ये अप्रैल महीने की बात है, चांदनी रात में जब उसके दादा, चाचा और पिताजी और गांव के दूसरे लोग पेड़ के नीचे यानी कि इमली के पेड़ के नीचे बैठ करके गप्पे लड़ा रहे थे, तो हल्ला गुल्ला सुन करके वो बिस्तर से उठ गई। वो सो रही थी, लेखिका हमारी सो रही थी, लेकिन उनके शोर से वो उठ गई और उठकर वो अपने दादाजी के पास गई। लेकिन दादाजी ने कहा कि जाओ सो जाओ, क्योंकि सुबह जल्दी उठना है, जनी शिकार के लिए जाना है। और जनी शिकार हर बारह वर्षों के बाद आता है। हर बारह वर्षों के बाद ही क्यों आता है, इस बात का जवाब मुझे इस पुस्तक में भी नहीं मिला। अगर आप में से किसी को पता होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो लेखिका अपने दादाजी से जनी शिकार के बारे में पूछने लगी कि जनी शिकार है क्या। तो उसके दादाजी ने बताया कि प्राचीन काल में उरांव के राजा रुईदास ने एक गढ़ बनवाया था जिसका नाम था रुईदासगढ़, जो अब रोहतासगढ़ के नाम से जाना जाता है और रोहतासगढ़ आपका बिहार में है, ठीक है।
और उरांव के पूर्वज सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में रहते थे, लेकिन जब आक्रमणकारियों ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो पर हमला किया तो उनके पूर्वज, तो उरांव पूर्वज वहाँ से बचते बचाते दक्षिण भारत की ओर चल गए। उधर से घूमते घूमते विंध्याचल पर्वत में बसते हुए फिर वहाँ से घूमते हुए सोन नदी के किनारे किनारे कैमूर पठार में आकर रहने लगे।
कैमूर पठार उन्होंने रहने के लिए इसलिए चुना था क्योंकि वहाँ पर आस आसपास बहुत घने जंगल थे, साथ ही साथ सोन नदी और क्विल नदी का संगम था, तो जिससे उन्हें सुरक्षा मिल रही थी, ठीक है। तो सुरक्षा के वजह से ही उन लोग कैमूर पठार के ऊपर मतलब बस गए।
तो बस्ती बसाने के लिए लोग क्या करते हैं, वहाँ के जंगल साफ करते हैं, ठीक है, खेत वेत बनाते हैं, घर बनाते हैं, किला बनाते हैं। तो एक पत्थरों का किला बनाया गया और उन पत्थरों को सुर्खी चूना और उड़द को पीस कर जोड़ा गया और किले को बहुत ही मजबूत बनाया गया, ठीक है। और फिर उन लोग वहाँ पर खुशी खुशी अपना जीवन यापन करने लगे। फिर उनकी खुशियों को ग्रहण लग गई, क्योंकि ऐसा होता ही है कि जब कोई बहुत ज़्यादा खुश होता है तो उनकी खुशियों को ग्रहण लगाने वाले लोग भी आ जाते हैं। ठीक ऐसा ही हुआ। उनकी उन्नति देखकर जो दूसरे राजा थे, आस पड़ोस के राजा, उनको ईर्ष्या होने लगी। तो रोहतासगढ़ के सबसे निकट में पलामू के चेरो राजा थे, उन्हीं का राज्य था। तो उन्होंने मतलब किले की जो रोहतासगढ़ के अंदरूनी बातें थी उनको उन्होंने ढूंढना शुरू कर दिया, उनकी जानकारी लेनी शुरू कर दी कि किस तरीके से लोग हमला करें वगैरह वगैरह। तो दुश्मनों ने छिपकर गढ़ के भीतर आने जाने वालों पर नज़र रखना शुरू कर दिया। उन्होंने लुंदरी नाम की ग्वालिन थी जिसे देखा, जो निकट के गांव से रोज दूध का घड़ा लेकर के गढ़ में आती थी, यानी कि उसी किले के अंदर आती थी। फिर आगे हुआ ये कि जो चेरो राजा के गुप्तचर थे उन्होंने लुंदरी से, यानी कि लुंदरी नाम की जो ग्वालिन थी उसके साथ साठगांठ कर लिया और लुंदरी ने सारे भेद खोल दिए। उसने बताया कि सरहुल एक ऐसा त्यौहार है जिसमें जो भी सैनिक है, मतलब कि रोहतासगढ़ के किले के जो भी सैनिक है वो लोग खा पीकर नशे में झूमते हैं, रात दिन नगाड़ा मांदर बजाकर नाच नाचते गाते हैं। इतना ही नहीं, अनेक वीर पुरुष शिकार खेलने के लिए दूर दराज के जंगलों में घाटी की ओर चले जाते हैं। अब होना क्या था, चेरो राजा आक्रमण करने की तैयारी करने लग गया, ठीक है। और सरहुल कब मनाते हैं, सरहुल चैत महीना में मनाते हैं। तो वो सरहुल का त्यौहार आ गया और उसके बाद चेरो सैनिकों ने उसी दिन गढ़ पर आक्रमण कर दिया और जो भी वीर जवान थे वो तो चले गए थे शिकार खेलने के लिए जंगलों में, और जो भी बचे हुए थे वो नशे में धुत थे। लेकिन वहाँ की जो महिलाएं थी वो सतर्क थी। तो राजा की एक बेटी थी, उनका नाम था सिनगी। वह बहुत ही वीर योद्धा थी और बच्चे, बूढ़े, युवक, युवतियाँ सभी उसे श्रद्धा और प्यार से सिनगी दई कहकर पुकारते थे। और जब ऐसा कोई अवसर होता था जब योद्धा मतलब कि गढ़ में नहीं रहते थे तो उनकी रक्षा का दायित्व सिनगी दई ही संभाला करती थी। गढ़ के बुर्ज पर चढ़कर नजरें दौड़ा रही थी। अचानक उसे हथियारों से लैस सैनिकों का काफिला गढ़ की ओर चढ़ता नजर आया। बुर्ज मतलब क्या होता है? बुर्ज मतलब होता है मीनार। और जब उसने देखा कि आक्रमणकारी आक्रमण करने के लिए आ रहे हैं तो सभी महिलाओं को उसने इकट्ठा किया और सिनगी दई ने सबों को, मतलब जितने भी महिलाएं थीं उनको पुरुषों का कपड़ा पहनने की आज्ञा दी। और महिलाओं ने जितना जल्दी हो सकता था वो लोग कमीज धोती पहनने लगे, पगड़ी वगैरह पहनने लगे और तीर धनुष कमान जो भी उनके हाथ में लगा, जो भी हथियार उन्हें मिला, उसे पकड़कर आक्रमणकारी जो आए थे उन पर बरस पड़े और दुश्मनों की सेना गिरते पड़ते वहाँ से मतलब कि पीछे लौट गई। पहली बार तो आक्रमणकारियों को पीछे लौटने पर विवश कर दिया। उसके बाद जो चेरों के गुप्तचर थे वो लोग फिर से दौड़े लुंदरी के पास। लुंदरी कौन थी? ग्वालिन थी, ठीक है। उसके पास गए और उसे धमकाने लगे कि तुमने तो कहा था कि आ, सरहुल के दिन वहाँ पर कोई भी पुरुष नहीं होते हैं और अगर होते भी है तो वो नशे की हालत में होते हैं। पता लगाने के लिए उसे बोला गया। तो दूसरे दिन उस पता लगाया और चेरो सैनिकों को बताया कि गढ़ की महिलाओं ने पुरुष का वेश में सैनिकों की तरह युद्ध किया था। अगर मेरी बात पे विश्वास नहीं होता तो दोबारा चढ़ाई करो, खुद देख लो कि वे नदी में दोनों अंजरियों से मुंह हाथ धोती है, जबकि पुरुष एक अंजुरी से धोते हैं, ठीक है। तो आक्रमणकारियों ने दोबारा आक्रमण करने की तैयारी की। जब उन्होंने आक्रमण किया तो जो महिलाएं थीं उन्होंने उसी उत्साह और दक्षता के साथ सेना पर दोबारा से अटैक किया, ठीक है। इस बार सिनगी दई की सेना ने दुश्मनों को सोन नदी के उस पार तक खदेड़ दिया। लौटते समय महिला सेना महिला सेना ने नदी के पानी में अपना मुंह हाथ धोया और क्योंकि लुंदरी ने बताया था ये महिलाएं हैं क्योंकि ये दोनों अंजलियों से हाथ मुँह धोती है, तो दुश्मन लोग छुप करके देखने लगे और उन्होंने देखा कि ये तो औरतें हैं क्योंकि वो अपने दोनों ही अंजलियों से मुंह हाथ धो रही थी। तो उसके बाद क्या हुआ कि सेना ने तीसरी बार मतलब कि पूरी शक्ति के साथ पलटवार किया, मतलब चेरो राजा ने तीसरी बार अटैक किया था उन पर, लेकिन इस बार दुगनी शक्ति के साथ। इस बार शत्रु सेना अधिक जोश खरोश के साथ आगे बढ़ी और सिनगी दई की सेना थक चुकी थी क्योंकि वो लोगों ने दो युद्ध लड़ चुके थे, ठीक है। तो आनन फानन में सिनगी दई को कुछ सूझा नहीं तो उन्होंने कुछ महिलाओं के साथ गढ़ की चारों दिशाओं में जहां शत्रु की सेना, मतलब कि जहां से शत्रु की सेना गढ़ में प्रवेश कर सकती थी, वहां पर लकड़ी, पत्ता, गोबर, मिर्च जलाकर धुआं और मिर्च की जलन से कुछ क्षण के लिए शत्रु को रोका जा सकता है, उन्होंने ऐसा तरकीब लड़ाया, ठीक है। और उन्होंने ऐसा ही किया।
और जब शत्रु की सेना गढ़ के प्राचीर तक पहुंची, प्राचीर का मतलब होता है कि किले को सुरक्षित रखने के लिए उसके किनारे एक और दीवार मतलब कि खड़ी की जाती है, तो उस वहाँ तक जब उसकी सेना पहुँच गई, शत्रुओं की सेना, तो धुआं और मिर्च के जलन के कारण वो परेशान हो गई और इसी समय का फ़ायदा सिनगी दई ने उठाया। ठीक है, जो भी औरत बच्चे थे, बूढ़े थे और क्या कहते हैं बड़े थे, उनको उसने पिछले दरवाजे से बचते बचाते घनघोर जंगल में लेकर के छिपने के लिए जगह ढूंढने लगी। और वहाँ पर उन्हें एक विशाल करम का पेड़ दिखाई दिया, जहाँ पर जिसके नीचे चट्टान में खोह भी था। खोह का मतलब होता है गुफा हो सकता है या फिर खाई, दर्रा, इस तरीके का कोई जगह जहाँ पर छुपा जा सकता है। तो वहीं पर सब लोग दुबक कर छुप गए, छुप गए और अपनी जान बचाए। उसके बाद जो चेरो शासक थे, चेरो राजा था, वो किले पर कब्जा कर लेता है। ठीक है, और सिनगी दई अब क्या करती है, जो भी उनके साथ उरांव थे उन सभी को वो शेर घाटी के रास्ते छोटा नागपुर की ओर ले आई और वो छोटा नागपुर में आकर के लोग बस गए। और यहाँ पर पहले मुंडा लोग मतलब बस गए थे, लेकिन उसके बाद लोग उरांव लोग भी आकर के यहाँ पर बस गए। तो ये थी कहानी मतलब कि जनी शिकार के बारे में। और इसी चीज़ को याद करते हुए उरांव जाति के लोग जनी शिकार मनाते हैं, जिसको मुक्का सेंद्रा भी बोलते हैं। ठीक है, और ये कहानी लेखिका के दादाजी ने उन्हें सुनाई थी, जिसका प्रमाण है या नहीं इस बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन वो कहानी इनके दादाजी ने बताई थी जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ, जो कि इस पुस्तक में लिखा गया है। पूरी बुक तो मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी कि इस बुक में क्या है, क्योंकि अगर मैं ही बता दूंगी तो फिर आप लोग पढ़ेंगे क्या। ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को ज़रूर बताना चाहती हूँ। एक दूसरा भाग है आप लोग का रोहतासगढ़ का सपना हुआ साकार। इसमें यहाँ पर एक पैराग्राफ है जो मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए, मैं आप लोग को पढ़ के बता देती हूँ। मैं बस में मैं बस में चाचा के साथ कुड़ुख भाषा में बातें कर रही थी, जिसे सुनकर एक महिला ने मुझे उरांव में ही टोका। एन हूँ कुड़खनी हिकेन नीम एकसन काला लगता है, ओहो होले एंघै गुसन पाही रखे। यानी हिंदी में यहाँ लिखा हुआ है, मैं भी उरांव हूँ, आप लोग कहाँ जा रहे हैं, यदि रात हो गई तो कोई बात नहीं, मेरे यहाँ रुक जाए। सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा। भाषा अपनों को एक दूसरे के निकट लाने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। सचमुच अपनी भाषा की मिठास एवं आकर्षण को मैंने उस दिन अपने हृदय में अनुभव किया। जो चीज़ इन्होंने महसूस किया वो चीज़ भी मैंने भी महसूस किया था। जब मैं कॉलेज में एडमिशन के लिए गई थी तो वहाँ पर एक जो एडमिशन कर रहे थे, एक सर थे जिन्होंने मुझसे कुड़ुख में बात किया था। न, मेरा नाम पढ़कर ही मुझसे कुड़ुख में वो बात किए थे, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा था। उस दिन मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हुआ कि इतने बड़े जगह पर भी हमारे लोग हैं और वो मुझसे कुड़ुख में बात कर रहे हैं, और मैंने भी उनसे कुड़ुख में ही बात किया था। तो उस दिन मुझे भी बहुत अच्छा लगा था, जैसा इन्हें अच्छा लगा। क्योंकि हम जैसे लोग जो गांव से अपने घर परिवार से बहुत दूर रहते हैं, इनके लिए ये सब चीज़ें मतलब कि नॉर्मल नहीं है, ठीक है। आप लोग अगर जैसे झारखंड के हैं, अगर झारखंड में ही रहते हैं और वहाँ पर तो ये सब चीज़ें आप लोग को सुनाई देता है, तो आप लोग को परिचित सा लगता है, लेकिन ये सब चीज़ें यहाँ नहीं होती है। यहाँ सब लोग हिंदी में या फिर किसी दूसरे लैंग्वेज में बात करते हैं। अपनी लैंग्वेज बहुत ही कम सुनाई के लिए, सुनने के लिए मिलता है, और जब भी सुनने के लिए मिलता है बहुत ही अच्छा लगता है। अब चलते हैं चौथे भाग में, ठीक है, जिसमें हेडिंग है मिल गई मंजिल। तो इसमें एक पैराग्राफ मुझे अच्छा लगा जो मुझे आप लोगों से डिस्कस करना है। यहाँ पर ये लिखा हुआ है, आप लोग भी पढ़ लीजिए, मैं भी पढ़ के बता देती हूँ। गांव में खाँटी कुड़ुख भाषा बोली जाती है, यह जानकर मैं आनंद विभोर हो गई, जबकि हमारे झारखंड के गांव में लोग खिचड़ी भाषा नागपुरी यानी सदान बोलने लगे हैं। ध्यान दीजिएगा, लोग अपनी कुड़ुख भाषा को भूलते जा रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि कुड़ुख भाषा का अस्तित्व खतरे में पड़ जाए। मैं चिंतित हो उठी। मैं नागा गांव की सराहना किए बिना ना रह सकी। झारखंड के कुड़ुख भाइयों को इससे सीख लेनी चाहिए। इन्होंने गलत नहीं कहा, क्योंकि उस गांव के सभी लोग कुड़ुख में ही बात कर रहे थे और झारखंड में ऐसा नहीं है। कुड़ुख लोग भी, जिन्हें कुड़ुख आती है, वो भी कुड़ुख में शायद बात कम ही करते होंगे। आ, इनका कहना सही है, क्योंकि इस पुस्तक में इन्होंने बताया है, पैराग्राफ मैं आप लोग को बताना चाहती थी, ये वही बात कह रही हैं जो मैं हमेशा आप लोगों से कहती आ रही हूँ और जिन्हों जिन्हें इन्होंने भी बहुत पहले ही कह दिया। मतलब 2009 में ही ये सब ये सब चीज़ें इन्होंने देखा, 2010 में पब्लिश हुई, तो उन्होंने बहुत पहले कह दिया। तो आप लोगों को भी ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि अपने भाषा के प्रति थोड़ा प्यार आप लोगों के अंदर भी आए और आप लोग भी कुड़ुख भाषा को सीखें। अगर आती है तो आप लोग इसे आगे की पीढ़ी को दीजिए। थोड़ा सा समय निकाल करके अपने बच्चों को या फिर जो कुड़ुख सीखना चाहते हैं उन्हें सिखाइए, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारी भाषा आगे बढ़ेगी, वरना फिर सही बताऊं तो कुड़ुख भाषा वाकई में ख़तरे में है, मुझे भी ऐसा लगता है। तो आज की कहानी बस इतनी थी, आज की क्लास में बस इतना ही था। लेकिन हाँ, आप इस पुस्तक को ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी बातें लिखी गई है और बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने लिखा है। मुझे बहुत अच्छी लगी पर्सनली ये पुस्तक, ठीक है। तो आप लोग भी इसे ज़रूर पढ़िएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.